दिवाली पर एक ओर जहाँ लोग खुशियाँ मना रहे थे, वहीं दूसरी ओर दिल्ली के shahdara से दिल दहला देने वाला एक वीडियो सामने आया है, जहाँ दिवाली के मौके पर एक ही परिवार के दो लोगों की सरेआम हत्या कर दी गई। वहीं 10 साल का एक बच्चा भी इस हमले में बुरी तरह घायल हो गया, जिसका इलाज अभी चल रहा है। पूरा मामला CCTV में कैद हो गया, जो बड़ा ही खौफनाक है। आपको बता दें, आरोपी ने दिवाली के मौके पर पहले पैर छुए और फिर गोलीबारी कर दी। आरोपी ने लगातार एक के बाद एक पाँच राउंड फायरिंग की, जिनमें तीन लोगों को अपना निशाना बनाया। इनमें से दो की मौत हो गई। पुलिस ने CCTV फुटेज के आधार पर एक नाबालिग को गिरफ्तार कर लिया है। ये नाबालिग मृतक का ही रिश्तेदार है। इसी के साथ पैसों का विवाद चल रहा था, जिसकी वजह से ये हत्याकांड हुआ। मामला shahdara के फर्श बाजार का है। यहाँ आरोपी ने 40 साल के आकाश शर्मा को अपना निशाना बनाया। दिवाली के मौके पर आरोपी ने पहले आकाश के पैर छुए, फिर फायरिंग कर दी। आकाश के अलावा उनके 16 साल के भतीजे ऋषभ और 10 साल के बेटे कृष को भी गोली लगी। आकाश और ऋषभ की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं कृष अभी अस्पताल में भर्ती है।
फर्श बाज़ार में हमको आज साढ़े आठ बजे के आसपास पीसीआर कॉल मिली। उस कॉल में ये था कि फर्श बाज़ार एरिया में बिहारी कॉलोनी में कुछ गोलियां चली हैं और वो गोलियां लगी भी हैं। जब मौके पर गए तो पाया कि आकाश नाम का व्यक्ति जिसकी उम्र 40 साल है, उसका भतीजा ऋषभ जिसकी उम्र 16 साल है और उसका बेटा कृष जिसकी उम्र 10 साल है, इन लोगों को गोली लगी है। अभी राइट now आकाश और उसका भतीजा ऋषभ, इनकी मृत्यु हो गई है। हम आगे की जांच कर रहे हैं। अभी प्राइमा फेसी हमारी इन्वेस्टिगेशन के अंदर करीब पाँच राउंड हम लोग।
पुलिस अधिकारी ने बताया कि पीड़ित shahdara के फर्श बाजार इलाके में अपने घर के बाहर दिवाली मना रहे थे, तभी रात लगभग आठ बजे उन पर हमला हुआ। पूरे मामले से इलाके में सनसनी फैल गई है। लोग दहशत में हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है। शुरुआती जांच में पुलिस ने एक को गिरफ्तार भी किया है। आगे की जांच जारी है। पर दिल्ली में हुई ये पहली घटना नहीं है जब यूं सरेआम गोलियां चली हो। इससे पहले भी हमने कई ऐसी घटनाएं देखी हैं जहां अपराधी बिना किसी डर के सड़कों पर फायरिंग करते दिख रहे हो।